चलिए फ्रेंड्स, आज हम आपको एक दूसरी इंटरेस्टिंग पोएम पढ़ाएंगे और हमारी पोएम का नाम है A Slumber Did My Spirit Seal. इसका मतलब है अ स्लम्बर, अ स्लम्बर मीन्स होता है एक गहरी निद्रा ने, गहरी नींद ने, डिड माई माने मेरी, स्पिरिट माने आत्मा को, और सील माने बंद कर दिया है। हमारी पोएम का नाम है कि एक गहरी निद्रा ने, गहरी आत्मा ने किसी मेरी अंदर की आत्मा को सील कर दिया है, बंद कर दिया है, मेरे मन की इच्छाओं को रोक दिया है। और इसे बहुत ही बढ़िया पोइट ने डिस्कस किया है। पोइट का नाम है वाई विलियम वर्ड्सवर्थ। विलियम वर्ड्सवर्थ के द्वारा ये पोएम लिखी गई है। जैसा कि हम सब जानते हैं, इंग्लिश पोइट के एक महान पोइट हैं ये विलियम वर्ड्सवर्थ, और इन्हें लवर ऑफ नेचर भी कहा जाता है। काफ़ी इंटरेस्टिंग पोएम्स इन्होंने लिखी हैं और ये इनकी सबसे बेस्ट पोएमों में से एक है, जिन्हें हम ल्यूसी पोएम्स भी कहते हैं। तो ल्यूसी पोएम्स की एक भी उसकी उसी सेक्टर से ली हुई ये पोएम है, जिसका नाम है A Slumber Did My Spirit Seal, और जिसे लिखा है बाय विलियम वर्ड्सवर्थ ने। चलिए आगे हम इस, इस पोएम को लाइन बाय लाइन आपके सामने डिस्कस करके बताते हैं। चलिए अब हम इस पोएम को लाइन बाय लाइन डिस्कस करेंगे। हमारी पहली लाइन है A slumber did my spirit seal, I had no human fears. लिखा है अ स्लम्बर, अ स्लम्बर मीन्स होता है गहरी निद्रा ने, गहरी नींद ने, डिड माई माने मेरी, स्पिरिट माने आत्मा को, सील माने बंद कर दिया है। इस पोएम में कवि अपनी बिलव्ड के बारे में कहता है, बिलव्ड को दर्शाता है, साफ कहता है कि जब उसकी बिलव्ड एक्सपायर हो जाती है, खत्म हो जाती है, तब उसके बारे में वो लिखता है। और जब वो उसकी एक्सपायर होने के बाद एक दिन शाम को सोता है, तब वो अपनी फीलिंग्स को व्यक्त करता है। उसके बाद लिखा है A slumber did my spirit seal. A slumber, a slumber means होता है गहरी निद्रा ने, डिड माई माने मेरी, स्पिरिट माने आत्मा को, सील माने बंद कर दिया है। एक गहरी निद्रा ने, गहरी नींद ने मेरी आत्मा को बंद कर दिया है। I had no human fears, I माने मेरे पास, हैड माने है, नो माने कोई भी नहीं, ह्यूमन फियर्स माने होता है मनुष्यों का डर। मुझे अब मनुष्य वाला डर नहीं है, मुझे मरने का डर नहीं है, क्योंकि मेरी ज़िंदगी लगभग खत्म हो चुकी है। She seemed a thing that could not feel to touch of earthly years. She seemed, अब वो अपने बिलव्ड के बारे में कहता है, कहता है शी माने वह, सीम्ड माने दिखाई देती है, वो मुझे ऐसी दिखाई देती है, अ थिंग माने जैसे, दैट माने की, could not माने नहीं, फील माने महसूस करती है, कि वो महसूस नहीं कर सकती है, दी टच, दी टच माने होता है अनुभव को, ऑफ माने के, अर्थली ईयर्स मीन्स होता है हमारे समय को, इस समय जो समय चल रहा है, जो चीज़ें हमारे सामने हो रही हैं, वो उन चीज़ों को महसूस नहीं कर सकती है, क्योंकि अब वो इस दुनिया में नहीं है। लिखा है no motion has she now, no force she neither hears nor sees. No motion, no माने कोई भी नहीं, मोशन माने गति, कोई, कोई भी गति नहीं है, हैज माने उसके पास, शी माने उसके पास, नाउ माने अब, अब उसके पास कोई भी गति नहीं है, नो फोर्स ना ही उसके पास कोई शक्ति है। लिखा है शी माने वह, नाइदर माने ना तो, हियर माने सुन सकती है, ना ही वो सुन सकती है, नॉर माने या फिर सीज माने देख सकती है। कवि कह रहा है कि अब उसकी बिलव्ड मिस लूसी ना तो किसी चीज़ को सुन सकती हैं, ना किसी चीज़ को देख सकती हैं, उनमें कोई मोशन नहीं है, उनकी बॉडी में कोई भी गति नहीं है।
लिखा है rolled round in earth's diurnal course with rocks and stones and trees. Rolled round, rolled round माने घूम रही हैं, इन दी अर्थ माने धरती के, वो धरती के साथ घूम रही हैं। ड्यूरनल मीन्स होता है दैनिक रूप से और कोर्स मीन्स होता है होने वाली गति के लिए। दैनिक रूप से पृथ्वी अपनी जो गति करती है वो उस गति के साथ घूम रही हैं। अब कवि डिस्कस कर रहा है कि जब उसकी प्रेमिका एक्सपायर हो गई, उन्हें इस धरती में इस, इस मिट्टी के नीचे जब दफना दिया गया है, तो कवि यही कह रहा है कि अब उस, उस उनकी प्रेमिका को इस मिट्टी के नीचे दफना दिया गया है, वो इस धरती में मिल गई हैं। तो जब पृथ्वी अपनी धुरी पर लगातार घूमती है, उसी प्रकार उनकी बिलव्ड भी इसी पृथ्वी के साथ लगातार घूम रही हैं। लिखा है with rock and stones and trees. With माने के साथ, रॉक, रॉक माने होता है पत्थर, रॉक मीन्स होता है चट्टानों के साथ, एंड माने और, स्टोन्स माने पत्थरों के साथ, एंड ट्रीज माने पेड़ पौधों के साथ। उनकी प्रेमिका, उनकी बिलव्ड पत्थरों के साथ, चट्टानों के साथ और पेड़ों के साथ इस पृथ्वी की लगातार रोज रोजमर्रा के करने वाले काम में उनके साथ लगातार घूम रही हैं। अब इस पोएम के साथ हम आपको इसका एक Central idea भी बताएंगे। इसके साथ इसी का Central idea है, मेन मेन बातें हैं Central आइडिया हमने डिस्कस करी हैं। लिखा है in a slumber did my spirit seal, the poet tells us that one whom we love very much when leaves us our life come to stand still for some period of time. Some period of time. लिखा है इन माने में a slumber did my spirit seal, ये पोएम का नाम है। इन माने में a slumber did my spirit माने मेरी गहरी नींद में जब मैं सोया था तो मेरी आत्मा को बंद कर लिया गया था इस कविता में। दी पोइट माने कवि, टेल्स माने बताता है, अस माने हमें, कवि हमें बताता है। दैट माने कि वन हुम, वन हुम माने कोई व्यक्ति, वी माने हम, लव माने प्यार करते हैं, वेरी मच माने बहुत ज़्यादा, कोई ऐसा व्यक्ति जिससे हम बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। इस कविता में जो ल्यूसी को बताया गया है ये कोई करेक्टर मेन नहीं है। अ, जब तक जहाँ जितनी पोएम्स हमने ल्यूसी पोएम्स पढ़ी हैं, not confirm कि ये जो ल्यूसी है ये इनकी मम्मी है, मदर है इनकी, इनकी सिस्टर है, इनकी बिलव्ड है, कुछ कंफर्म नहीं किया गया है। बस इतना कहा गया कि ये एक इनकी इमेजिनेशन है, कल्पना मात्र है ये नाम, लेकिन उसके जरिए वो ब्रह्मांडिक सत्य को बता रहे हैं। कह रहे हैं वन हुम, वन हुम माने कोई व्यक्ति भी, वी माने को, वन हुम माने वह व्यक्ति, वी माने हम, लव माने प्यार करते हैं, वेरी मच माने बहुत ज़्यादा, कोई ऐसा व्यक्ति जिसे हम बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, जिससे बहुत ज़्यादा क्लोज होते हैं। वैन माने जब, लीव्स माने छोड़ देता है, अस माने हमें, जब वो हमें छोड़ देता है। Our life माने हमारा जीवन, कम टू माने हो जाता, स्टैंड स्टिल माने स्थिर हो जाता है। कवि कह रहा है जब हम किसी को बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं और वो हमारी ज़िंदगी से चला जाता है तो हमारी ज़िंदगी बिल्कुल स्थिर हो जाती है। फॉर माने के लिए, सम पीरियड ऑफ टाइम माने कुछ समय के लिए, कुछ समय के लिए, उस समय के लिए हमारी ज़िंदगी बिल्कुल स्थिर हो जाती है।
But it is undeniably true that anything can happen with anybody. लिखा है बट, बट माने होता है लेकिन, इट माने ये, इज माने है, अनडिनियबली मीन्स अटल और ट्रूथ माने सत्य। ये एक अटल सत्य है। दैट माने कि एनीथिंग माने कुछ भी, कैन हैपन माने हो सकता है, विद एनीबडी माने किसी के भी साथ। लेकिन ये अटल सत्य है, ये कभी नहीं मिट सकता है। ये ऐसा सत्य है जो कभी नहीं मिट सकता है कि कभी भी कोई भी घटना किसी भी व्यक्ति के साथ हो सकती है। एनीबडी, एनीबडी माने किसी भी व्यक्ति के साथ हो सकती है। In the poem the poet's beloved was a young and beautiful woman. In the poem, in माने में, दी पोएम माने कविता में, इस कविता में, दी पोइट्स माने कवि की, बिलव्ड माने प्रेमिका, कवि की प्रेमिका, जैसा कि मैंने आपको बताया कि उनकी सिस्टर्स भी, सिस्टर भी हो सकती हैं, उनकी मदर भी हो सकती है, उनकी बिलव्ड भी हो सकती हैं। वाज माने है अ यंग माने युवा नौजवान है, एंड ब्यूटीफुल वुमेन माने बहुत सुंदर महिलाएं, जैसा कि बताया गया है इन दी पोएम माने कविता में, दी पोइट्स माने कवि की, बिलव्ड माने प्रेमिका, कविता कवि की प्रेमिका, वाज माने है यंग नौजवान है, एंड ब्यूटीफुल वुमेन माने बहुत सुंदर महिला है। Once she was full life and vigour, लिखा है वंस, वंस माने एक बार, एक समय, एक समय था, व्हेन शी माने वह, वाज माने थी, फुल, फुल माने भरी हुई थी, लाइफ माने इंजॉय से, आनंद से, एंड बिगर माने उत्साह से। एक समय था जब उनकी प्रेमिका, उनकी प्रेमिका का जीवन उत्साह और जोश से भरा हुआ था। But now she is trapped beneath the surface of the earth and revolves along with it. Thus the poet gives us eternal message of life. लिखा है बट नाउ, बट नाउ माने अब, शी माने वह, इज माने है ट्रैप्टेड, ट्रैप्ड मीन्स होता है बंधी हुई है, लेकिन अब वो बंधी हुई हैं, बीनीथ माने नीचे, दी सरफेस माने सतह के नीचे, ऑफ द अर्थ माने पृथ्वी के। अब वो पृथ्वी की सतह के नीचे बंधी हुई है। जैसा कि हम सभी जानते हैं जब व्यक्ति खत्म हो जाता है तो उसे नीचे दफ, धरती के नीचे दफ, धरती में दफना दिया जाता है। तो उसी तरीके से कह रहा है बट नाउ माने अब, शी माने इज, शी माने वह, इज माने है, ट्रैप्टेड माने बंधी हुई है, कि अब वो धरती के नीचे बंधी हुई है, बीनीथ माने नीचे, द सरफेस माने सतह के नीचे, ऑफ द अर्थ माने धरती की, कि अब वो धरती की सतह के नीचे बंधी हुई हैं। एंड माने और, रिवॉल्व्स माने घूम रही हैं, अलोंग माने लगातार, विद इट माने इसके साथ, और वो इस धरती के साथ, इस पृथ्वी के साथ लगातार घूम रही हैं। Thus the poet gives us eternal message of life. Thus माने इस तरीके से, दी पोएट माने कवि, गिव्स माने देता है, इस तरीके से कवि हमें बताता है। एंड एटर्नल मीन्स होता है एक अटल, और मैसेज माने संदेश। इस तरीके से कवि हमें एक अमिट संदेश बताता है, ऑफ लाइफ माने जीवन का। इस तरीके से कवि हमें जीवन का एक अटल संदेश देता है, एक अटल मैसेज देता है कि जो लोग इस धरती पे हैं उन्हें एक न एक दिन जाना है और इसी धरती के साथ राउंड लेना है। इस तरीके से अगर आई होप आपको ये वीडियो पूरी समझ में आई होगी।